आफ्टर डिसकसिंग बेसिक प्रपर्टी रिगार्डिंग यूपिंग स्टेट्मेंट्स और टाइप सब्सक्राइब लूप के लिए लूप का प्रैक्टिस टोटल में त्री सेशन में डिवाइड करूं फर्स्ट वन प्रैक्टिस विद रिस्पेक्ट टू फोचार्ट डाइप सकते करेंगे लौजी कल चौर्ड जूप के रिस्पेक्ट ने पॉस्फील पूरॉट अलइक है सेीज बेस्ट प्रोग्मस प्रोग्स लाहिक है सभी सबस्टेंगा बेस्ट प्रोग्स और नंबर बेस्ट तो डिजिट ऊपरेंड नंबर आपरिशन आपरेंस सारे डाइग्राम सोगरां बिस रिस्पेक्ट टू फोलूस सपोस्ट एट समें स्टेट्मेंट इस जीरो देन फोलूप फोलूप के किसमें इस डिस्कुस किया था फोलूप को टोटली थी सैसन में डिवाइड करना पॉस्ब लाइए फ़स्ट सैसन इस कंसीड़ेड एज इनि तो completely different sessions समत्निंग स्ट्व स्कुर्ण सीिकिलेंट सेसंश शंथी थो तें बी बोडी बोडीज ओर रमी सीग्री स्टेट्मेंट इसुक्त स्टेटमेंट से भी मäg वाइड करना है पॉसलूब और करली ब्रति के थरू भी माइड करना पॉस्बीलिक निकु करना पॉस्वीले देन, i statement one, means initialization, session, condition, और again increment, decrement session, next one, curly braces, और body of loop as a statement h3, इस investigation रोफ के body part वाली single statement point कहा है h3, same है, इस statement को write करने का other possible syntax उच करेंगे, next one case one case two case three third case s0 s0 के जश्ट बाग इनिशिलाइएजन सेशन अल्याइड लाइफ में लिए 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 इनिशिलाइजन सेशन इनिशिलाइजन प्लेस पर भी उज़ करना पॉसला सेम स्चेटमेंड जस्टी लूप के बेगिनिंग में प्लेक्रट करना पॉसलिए फ़़न लूप घन फ़ियृ जैन सेमिकलान वरर्ट का चटान मिस निशिलाइज लॉप ज़ाए ज़े एंप्टी जिएं दें कंडिशन धन चुछ देन बॉदी और लूप या स्टेटमें डे this is the another way of writing same loops same as same loop को राइट करने का other syntax follow कर सकते हैं like again s0 s1 then for loop empty sessions then conditions then semicolon then again increment decrement session विए प्रवाइड किया जा है है empty then body body की case में प्रवाइड किया है s3 और s3 के जास्ट बाद s2 s2 means increment decrement sessions मिसे इसकेस में four different different syntaxes प्रवाइड कि हैं जबकि सभी syntax का meaning कैसा logically equivalent मिसे इसकेस में सभी syntax के according कर आप कोई भी syntax को follow कर कोई भी logic प्रवाइड को इसकी meaning कैसे हैं अल्वेज सेहन वाड़ेड है फ्लो गन्ट्रोल डाइगराम और एक्जी किसन फ्लो डाइगराम फर्स्ट केस लूप के रिस्पेक्ट में total four session है initialization session सबसे बहले किसी भी लूप के रिस्पेक्ट में चांस किसको प्रवाद हुआ initialization session फर्स्ट वन इस session ओली life में one time execute करना पॉस्माली कितनी बार एक्जीक्ट हो एक्जेक्टली one time initialization session complete करने के रिस्ट वाद धन गंट्रोल सेंगो तुदा conditional session second case में test के हुआ conditions third case condition test होने के रिस्ट वाद धन body execution body execution depend करेगा if condition is true or false condition true then only body part execute in case of if condition is true then body will be executed body execute होने के जस्ट वाद देन चांस किसको प्रवाइड होगा increment decrement session means किसी भी लूप के respect में से particular sequence फोड़ होगा initialization session life में one time execute condition अगर end time check हो रहा है end time condition end time test होगा तो body कितनी बार एक्जीक्ट होगा end minus one time because end time condition testing में end minus one time conditions कैसे हैं वे true और one time condition कैसा होगा false इसलिए body कितनी बार एक्जीक्ट होगा only in case of true true कितने cases में end minus one time last case में condition जब फॉल्स होगा देन control वार जाए then increment decrement session भी कितनी बार एक्जीट होगा डिपेंड करेगा body और body end minus one time एक्जीक्ट भी होगा then increment decrement session भी कितनी बार एक्जीक्ट और एक्जाक्टी एक्जीक्टी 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 क Kollege Argent करेए . यह टी जाँ सिट्वाइशन्स में एक्जीक्ट होता है स्टेट्मेंट करेशन में decision is test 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 condition test पोस्वल के सिर्ट ौर बोधिके के सिंगाल स्टेटमेंट पोड़ के चाहिए जाओ S3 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 means body body के जास बाद control का शेंट हुगा increment decrement session which is S2 then in this case हम chance के शको प्रवाद हुगा S2 then S2 के जास बाद control again का शेंट हुगा condition testing means next one again to the condition testing condition test होने बाद फिरसे two possible case हों condition is either true or false condition next time फिरसे true है फिरसे control हा send हुगा body then increment decrement session then condition sequence हमें सब फॉल हुगा इस case में तीनों statement कितनी बाद एक जीक्ट होगे continuous form लेकिन initialization session कितनी बाद एक जीक्ट हुगा only one times दूसरा possible case का condition is false condition false होने कि जास में control send हुगा outside body of loop current case में loop के बाद के बाद को statement point नहीं के इसलिए में इसको console करा जा exit session और outside loop like this is the execution control flow diagram respect to given cases मिन सभी जितने भी examples राइट किते हैं सभी examples के respect में exactly same diagram कीट होगा filter था frustrated जासी सभीपजर kवा